सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता के सी जैन द्वारा पर्यटकों के हित में ताजमहल के रात्रि दर्शन के टिकट की ऑनलाइन व्यवस्था को लेकर सुप्रीम कोर्ट में दायर जनहित याचिका को मंजूर करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने एक मई से ताज दर्शन के टिकट ऑनलाइन प्रदान करने के आदेश ए एस आई को दिए हैं। इस आदेश के बाद से अब पर्यटकों को ताज रात्रि दर्शन के लिए ऑनलाइन टिकट मिलने लगी है।
सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता के सी जैन द्वारा पर्यटकों के हित में ताजमहल के रात्रि दर्शन की टिकट की ऑनलाइन व्यवस्था को लेकर सुप्रीम कोर्ट में दायर जनहित याचिका को मंजूर करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने एक मई से ताज दर्शन की टिकट ऑनलाइन प्रदान करने के आदेश ए एस आई को दिए हैं। इस आदेश के बाद से अब पर्यटकों को ताज रात्रि दर्शन के लिए ऑनलाइन टिकट मिलने लगेगी।
हम लोगों ने संस्कृति मंत्री से, उस समय तत्कालीन संस्कृति मंत्री का भी प्रयास किया, डॉक्टर महेश शर्मा जी से, और दो हज़ार पंद्रह में ए एस आई के द्वारा एक प्रार्थना पत्र सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस संबंध में लगाया गया कि रात्रि दर्शन के ताजमहल के लिए ऑनलाइन टिकट की व्यवस्था होनी चाहिए, अनुमति होनी चाहिए। लेकिन वो एप्लीकेशन सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दो हज़ार पंद्रह के अंदर दो हज़ार अठारह में खारिज कर दी गई। उसके खारिज करने के बाद में हम लोगों ने आगरा डेवलपमेंट फाउंडेशन की ओर से मैंने एप्लीकेशन तैयार की और दो हज़ार उन्नीस में हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर एप्लीकेशन लगाई। वो एप्लीकेशन सुनवाई के बाद में जब मैं व्यक्तिगत रूप से सुप्रीम कोर्ट के समक्ष भी उपस्थित होकर अपने तर्क प्रस्तुत किए तो दो हज़ार बाईस नवंबर के अंदर वो मंजूर हो गई और अंतगोत्वा अब एक मई दो हज़ार तेईस से ऑनलाइन टिकट उपलब्ध हो गया।
सुप्रीम कोर्ट के ताज रात्रि दर्शन की ऑनलाइन टिकटिंग के आदेश से पर्यटन और होटल इंडस्ट्रीज से जुड़े लोगों में हर्ष का माहौल बना हुआ है।
ये बहुत ही बहुत अच्छा डिसीजन है सुप्रीम कोर्ट का, क्योंकि बहुत लंबे समय से इस चीज़ की आवश्यकता महसूस हो रही थी, क्योंकि टूरिस्ट को जब आता था और एक सपना था लोगों का नाइट में देखने के लिए, लेकिन because of the ticket के रिस्ट्रिक्शंस की वजह से कोई भी टूरिस्ट उसको बुक नहीं कर पा रहा था और बुकिंग प्रोसेस इतना जटिल था कि जनरली टूरिस्ट रह ही जाता था और काफ़ी ब्लैकमेल भी हो जाता था। अब सुप्रीम कोर्ट ने जो निर्णय ये दिया है बहुत ही स्वागत योग्य है और ये हंड्रेड परसेंट हमारी टूरिज्म इंडस्ट्री के लिए एक बून साबित होगा, जिससे काफ़ी और हमारी टूरिज्म जो अभी जो बाहर के लोग नहीं देख पाते थे नाइट में, तो we'll have good night fall also for tourist.
वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में कोविड महामारी के कारण रात्रि दर्शन बंद थे। ऑनलाइन टिकट के माध्यम से अब आसानी से पर्यटक ताज का रात्रि में दर्शन कर सकेंगे। Sea News के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।